Hey guys, welcome to my channel करंत्री वेलोस्टी So, इस पार्ट में हम मुसासी मियामोटो और रेच्चुकायो की फाइट कंटीन्यू होते हुए देखेंगे जिसमें मियामोटो अपनी तलवार को पहली बार असली तरीके से किसी पर यूस करेंगे क्या रेच्चुकायो मियामोटो की तलवार को जहल पाएगा ये तो हमें इस पार्ट में ही पता चलेगा क्या वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर देना और मूड बन जाए तो चैनल को सब्सक्राइब तो करी देना सो बाकी डो मांगा का पार्ट 19 सुरू होता है मुसासी मियामोटो रेच्चुकायो से कहते हैं बच्चो का खेल अब बहुत हो गया अब मैं तुम्हें दिखाता हूँ असली तलवार बाजी केसे कहते हैं सामने हम देखते हैं रेच्चुकायो बाकी हानमा के फाइटिंग स्टाइल में खड़ा होता है जिसके रियक्शन में ओडियन्स, मोटोवे, जैक हानमा और काट्सु में उरोची कहते हैं देखो ये तो बाकी हानमा का स्टाइल है, वो चैंपियन के पोस्ट को यूज कर रहा है अरीना में बाकी रेच्चु को देखतर कहता है कास की ये बात मैं तुमसे कह पाता अपने सरीर को मोडो और सरीर को अपने आम्स के पीछी रखो जहां तुम अटेक को जहिल सको, अपने एक पैर को आगे रखो सरीर की ग्रेविटी को अपने टोस पर जाने दो आगे का कंदा तुमारी चीन को बचाएगा एक मुक्का अपने मुग के सामने और दूसरा खुला ही छोड़ दो जिससे तुम किसी भी सुच्वेशन पर रियक्ट कर सको ओ, मैं इस पोजीशन में कब आ गया, पता ही नहीं चला खेर, रेट्सु मैं तुमसे कहना चाता हूँ कुछ इस तरह से अपनी बॉड़ी को सैट करो मुसासी मियमोटो अपनी तलवार के साथ रेट्सु कायो की और बढ़ रही होते हैं और रेट्सु कायो अपने दिमाग में सोच रहा होता है मेरे पूरे सरीर में चैनिज मार्सल आर्ट्स बह रही है और मैं इसे खराब नहीं होने दूँगा मेरी लेफ्ट एल्बो में दर्द भी हो रहा है साथ मैं अपने सीधे पैर को उनके खिलाफ यूज कर सकता हूँ ठीक है यही टाइम है चलो अब मुझे अटेक करना ही होगा हम देखते हैं मियमोटो बड़े ही भयानक रूप में की खेरे रेट्स्य कायों के सामने आ तब रेट्सू कहता है यह तो साफ है कि मोशाजी म्यमोटो अपने सामने किसी भी चीज को काट सकते हैं यही टाइम है मुझे अपनी टेकनिक को यूजा करना ही होगा क्या वो मुझे सच में काट सकते हैं जिसके बाद होता ये है मुसासी मियामोटो रेच्चु कायो उपर सुपर स्पीड में अपर तलवार से अटेक करते हैं और होता ये है मियामोटो की तलवार रेच्चु कायो के फेस में जागुसती है जिसे देखकर underground fighters और audience के host उड़ जाते हैं वो लोग कहते हैं क्या उन्होंने रेट्सु कायो को काट दिया रेट्सु के face में मुसासी के तलवार गुसी होती है तो रेट्सु मियामोटो से कहता है तुमने ऐसा क्यों किया तुम रुक क्यों गए तुमने मुझे काटा क्यों नहीं जिस पर मियामोटो यहाँ पर कहते हैं तुम मुझे अभी भी देख रहे हो एक असली warrior और ये कहने के बाद मियामोटो अपने तलवार पूरी तरह से रेट्सु कायो उपर चला देते हैं जिसे देखकर लगता है कि रेट्सु कायो के फेस के दो तुकड़े हो गए होंगे लेकिन रेट्सु कायो तलवार की movement के साथ यहाँ पर घुम जाता है और इसी speed के साथ रेट्सु कायो मियामोटो के फेस पर एक जवरदस्त किक मारता है जिसके वज़े से मियामोटो वहीं पर नीचे गिर जाते हैं यह देखकर काथ्सु में मोटोवे और बाकी excited होते हों कहते हैं रेट्सु तुम एक genius हो उन्होंने एक punk से लात खा ली awesome रेट्सु तुमने कर दिखाया वाव हम देखते हैं रेट्सु कायो मियामोटो की तलवार से थोड़ा सा ही कटा होता है लेकिन मियामोटो सामने से खून की खासी कर रही होते हैं यहाँ पर रेट्सु कायो अपने दिमाग में सूचता है थेंक्यू बाकी तुमारे fighting post के लिए इस post की मदद से मैं अपनी पूरी body को यूज कर पाया वैसे तो मुझे तुमारा post पसंद नहीं है लेकिन इस situation के लिए तुमारा ये post काफी ठीक है बिल्कुल एक punk की तरह है मियामोटो की देखकर audience कहती है देखो वो उड़ भी नहीं पा रहे रैच्चू उन्हें मार दो तुमारे पास यही मौका है मुझासी मियामोटो को देखकर रैच्चू कायो अपने दिमाग में सोचता है उन्हें इस हालत में मार दूँ इस लड़ाई का यही पर अंत हो जाएगा सायद मैं उनके उठने के बाद भी उन्हें हरा सकता हूँ हम देखते हैं मियामोटो तलवार का सहरा लेते हुए उपर उठ रहे होते हैं लेकिन इतने में ही रैच्चू कायो कूतते हुए मियामोटो पर पीछे से अटैक कर देता है लेकिन अचानक से होता ही है मुसाजी मियामोटो अपने कंदों में बंदे हुए रिष्टी सेप से रेट्सू के गले को दबोच लेते हैं और देखते ही देखते मियामोटो रेट्सू के पुरे सरीर को रिष्टी टेप की मदद से बांद देते हैं जिस पर Miyamoto रेच्चु का यह उसे कहते हैं रेच्चु इसे कहते हैं असली मार्शल आर्ट्स इसे मैं बांधने वाली टेक्निक कहता हूँ इस टेक्निक को वैसे तो मैं बहुत कमी यूज करता हूँ क्योंकि इससे अपोनेंट की सभी मूवमेंट बंद हो जाती हैं यहाँ पर इस टेक्निक को देखकर काट्सु मी उरुची कहता है ओसम इस टेक्निक को मैं पहली बार देख रहा हूँ यहाँ पर मोटो वे रेच्चु की हालत देखकर कहते हैं रेच्चु के साथ ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि मियामोटो के लिए मार्षल आRT कुछ और ही है यहाँ पर टोकुगावा भी कहते हैं मियामोटो ने कुछ गलत नहीं किया मार्षल आर्टो में ये टेक्निक कोई भी उस कर सकता है रेट्सू ने नासमजी में उन पर अटेक किया और मियामोटो ने इसका अच्छे से फायदा उठा लिया काकु कायो जिनोंने रेट्सू कायो को ट्रेनिंग कराई होती है वो भी यहाँ पर कहते हैं यह लड़ाई यहीं पर खतम हो चुकी है नहीं उन्होंने काटा नहीं उन्होंने रेट्सू को हराया लेकिन रेट्सू की सभी मूवमेंट को बंद कर दिया रेट्सू तुम्हारे साथ बुरा हुआ जमीन पर लाचार बना हुआ रैच्चू का यह वो मियामोटो से चिलाते हूँ कहता है मियामोटो तुम रुक चूगे मुझे काट दो जिस वर मियामोटो कहते हैं रैच्चू रोना बंद करो तुम मुझे मेरी मर्जी से काटने भी देना नहीं चाहते तुमने मुझे बार-बार मारा मेरी नाक के अंदर की हड़ी भी तोड़ दी बस यही बज़े थी इसलिए तुम नीचे बंदे हुए पड़े हो हम देखते हैं यहाँ पर मियामोटो अरीना वाली तलवार को जमीन में गाट देते हैं जिसके बाद अपनी ओरिजनल तलवार से वो उस अरीना वाली तलवार को ऐसे काट देते हैं जैसे कि वो कोई लकडी की बनी हुई तलवार हो मियामोटो रेच्चुकायो से कहते हैं क्या अब भी तुम मुझ से कटना चाहते हूँ जिसके रेक्शन में बाकी और आउडिन्स कहती है वो सिरियस हो चुके हैं मियामोटो ऐसा मत करिए उसे मत काटो तभी होता यह है सुपरी स्वीड में मियामोटो रेच्चुकायो पर अपनी तलवार से हमला कर देते हैं यहां पर रेचु कायो तो बुरी तरह से डर चुका होता है, उसे अपने सरीर के कटे हुए दोस से महसूस होने लगते हैं, लेकिन होता यह है, मियामोटो ने रेचु कायो पर बंदे हुए रिस्टी टेप को काटा होता है, रिस्टी टेप के कटते ही रेचु कायो तुरंतिक यहाँ पर खड़ा हो जाता है इतने में मियामटो रेच्चू से कहते हैं रेच्चू आज तुम देखोगे कि एक असली तलवार से कटना क्या होता है सामने से रेच्चू कायो कहता है यही टाइम है मुझे अपनी साउरी को यूज करना ही होगा मुसासी मियामटो अपनी खाते हुए वो साउरी टेकनिक को यूज करता है वो तलवार की मुव्मेंट के साथ ही नीचे की और घूमते हुए मियामटो पर जवरदस्त किक मारने की कोशिस करता है लेकिन रेच्चू कायो की किक मियामटो अपने हाथों से ब्लॉक कर देते हैं यहाँ पर हम देखते है मियामटो ने रेच्चू कायो के नकली पैर को सिर्फ अपने खाली हाथ से ही काट दिया होता है जिसके बाद होता ही है मियामटो अपने तलवार को वापस कवर में रख लेते हैं यहाँ पर हम देखते हैं रेच्चू कायो को जिसके चहरे पर हमें एक कट दिखाई देता है बिल्कुल चेहरे के बीचो बीच और रेच्चु कायो हैरान हुआ सीधा खड़ा होता है रेच्चु को देखकर काकु कायो कहते हैं मैं समझ गया बिल्कुल अभी अभी मियामोटो ने मेरी सावरी टेकनिक को हरा दिया हम देखते हैं रेट्सु कायो हैरान होकर खड़ा होता है तब ही उसके चहरे के बीचो बीच से खून ही खून भेने लगता है जिसवर रेट्सु मियामोटो से कहता है जैसा जैसा तुमने कहा था तुमने मुझे काड़ दिया जिसवर मियामोटो कहते है उस बात की चिंता मत क लेकिन अभी भी तुम बात कैसे कर रहे हो मैंने तो तुम्हें जान से मारनी की कोशिश की थी जिस पर रेचुकायो हैरान होते हो कहता है मतलब साउरी ने काम कर दिया तुमने मुझे मारनी की कोशिश की पर मैं मरा नहीं चलो एक बार और ट्राइ करते हैं मैं एक बार और उस बनाया है, इससे आप के लिए समझ सकते हैं, वो हमला करने के लिए तैयार है, रेट्सू यहाँ पर आगे क्या करने वाला है, वो इस बात को यहाँ पर बिल्कुल भी छुपाना नहीं चाहता, रेट्सू का यह बिल्कुल पिकल की तरह मुसासी मियामोटो पर हमला कर देत है, जिससे मियामोटो की तलवार उसके हातों से बाहर ना निकल पाए, लेकिन मियामोटो अपनी तलवार को बाहर निकालने के लिए रेट्सू कायो को हवा में ही घुमा कर फेक देते हैं, रेट्सू कायो जब जमीन पर लेंड हो रहा होता है, उसी समय मियामोटो अपनी त काटने के बाद वहां से भी तेजी से खून बहने लगता है और यहां पर रेट्सु कायो अपने एक पैर पर नंब पोजीशन में खड़ा रहता है उसके चहरे से सभी तरह के एक्सपरेशन भी गायब होने लगते हैं रेट्सु की इसालत को देखकर ओडियंस में अजीब सी स चानती चा जाती है और वो कहते हैं उन्हें सच में उसे काट दिया यह हम क्या देख रहे हैं रेट्सु क्या तुम अभी वी जिंदा हो रेट्सु का यह अपने कमर पर हाथ रखते हों कहता है सो मुसासी मयमोटो की भासा में इसे ही काटना कहते हैं असली कट कुछ इस तरह जैसे फील होता है ये वही मूवमेंट था जब मेरा पंक तूट गया सबसे पहले मैंने अपने हातों की गिरिप को खो दिया जब उन्होंने अपनी तलवार को मेरे हातों से छुडा लिया तभी मैंने साउरी को घूमने के लिए यूस किया था और साय जब मैं घूम रहा था सबी उन्होंने मुझे काट दिया मिया मोटो की तलवार ने मेरे सबी ओर्गन्स को काट दिया मुझे बिलीब नहीं हो रहा वो कुछ इस तरह से मुझे काट सकते थे उन्होंने मेरी रीड की हड़ी को भी काट दिया और मुझे अब लगता है मैं उन्हें काउंटर अटेक नहीं कर सकता मेरा पैरो पर खड़ा हो पाना एक सपने जैसा लग रहा है लेकिन अगली बार उन्हें मैं कोई भी मौका नहीं दूँगा यहाँ पर रेच्चुकायो मूँ के बल जमीन पर गिर गया होता है और वो पूरी तरह से खून में लत्पत भी होता है और धीरे-धीरे रेच्चुकायो यहाँ पर मर रहा होता है जिसे देखकर टोकुगाबा चिलाते हुए कहते हैं मैच ओवर यह मैच यहीं पर खतम हुआ जिसके बाद हम देखते हैं मुसासी मियामटो सटाक से अपनी तलवार कवर में रख लेते हैं देखने वाले सभी दरसक मियामटो को द गड़ाई का हिस्सा थे उन सभी लोग को बुरा लग रहा है चाहे वो अपने मन को कितना भी रोक लें लेकिन वो यह नहीं कह सकते कि वो यहाँ पर नहीं थे चिलाना उत्साहित करना खिलाडियों को सपोर्ट करना दरसकों की खासियत होती है लेकिन आज यह दरसक ऐसा कु कोई भी सपोर्ट नहीं कर रहा लेकिन मियामोटो को इससे कोई भी फरक नहीं पड़ता वो प्राउडली अरीना से बाहर जा रहे हैं जिसके बाद हम पहुंचते हैं एक होस्पीटल में जहां पर बैड में रेट सुकायों की डेड बोडी रखी होती है जिसे देखका टोग कि क्या मैंने किसी तरह की गलती कर दी जिस पर काकुकायों टोगुगावा से कहते हैं टोगुगावा खुद को दोस मत दो इस तरह की लडाई रेट सुकायों ही चाहता था आपने सिर्फ उन्हें एलाओ किया था जबकि ये बात तो मुझे आपसे पूचनी चाहिए कि मैंन किसी तरह की गलती कर दी वो मेरी टेकनीक की बज़े से ही मारा गया मेरी ही टेकनीक में कोई कमी थी जिस पर यहां पर टोगुगावा कहते हैं आप लोगों से बस मैं यही कहना चाहता हूं अगर टोगुगावा किसी तरह की गलती करता है तो उसका भुकतान भी मुझे ही कर करना होगा क्या यहीं पर बाकी डो मागा का पार्ट 19 एंड जाता है कमेंड्स में रेच सुकायों कि आत्मा को सांती मिले लिखना मत भूलना सो अम मिलते हैं बाकी डो मागा के पार्ट 20 में सो टाटा बयबय टेक क्यार